लोकतंत्र का महापर्व शुरू हो चुका है। चुनाव आयोग के ऐलान के साथ ही आचार संहिता लागू हो गई है। चुनावी प्रक्रिया पूरी होने तक ये आचार संहिता लागू रहेगी। चुनाव संहिता लागू होते ही कई तरह की पाबंदियां भी लागू हो जाती है। यह पाबंदियां सरकार और आम नागरिक दोनों के लिए है। आचार संहिता का सीधा मतलब ये समझिए कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए चुनाव आयोग ने कुछ नियम बनाए हैं, जिसे सबको मानना होता है, सरकार को भी और आम लोगों को भी। इस दौरान चुनाव आयोग सबसे ताकतवर होता है। सरकार किसी योजना का ऐलान नहीं कर सकती। अफसर सरकार के लिए नहीं, चुनाव आयोग के इशारे पर काम करते हैं। चलिए आपको समझाते हैं कि आचार संहिता लागू होने के बाद आम आदमी क्या-क्या नहीं कर सकता है। आचार संहिता की शुरुआत सालों पहले हुई थी। साल 1960 में केरल विधानसभा चुनाव के दौरान प्रशासन ने राजनीतिक दलों के लिए कुछ नियम बनाए थे। आज चुनाव आयोग और आयोग की आचार संहिता उसी का व्यापक रूप है। चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तारीखों की घोषणा के बाद आचार संहिता लागू हो जाती है। लोकसभा चुनाव के दौरान आदर्श आचार संहिता पूरे देश में, जबकि विधानसभा चुनाव में के दौरान पूरे राज्य में लागू होती है। आचार संहिता लागू होने के बाद किसी भी अधिकारी या कर्मचारी के ट्रांसफर के लिए चुनाव आयोग की अनुमति लेनी होती है। नेता सरकारी वाहन का इस्तेमाल चुनाव के लिए नहीं कर सकते हैं, न ही सरकार से जुड़ी किसी परियोजना का शिलान्यास कर सकते हैं। चुनाव के दौरान प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी सरकार की नजर रहती है। यूं तो आचार संहिता लागू होने के बाद आम आदमी को कोई खास दिक्कत नहीं होती, लेकिन आम नागरिक को कुछ चीजों का खास ध्यान रखना होता है। जैसे आम आदमी धरना प्रदर्शन करता है तो इसके लिए प्रशासन की अनुमति लेनी होगी। किसी जुलूस यात्रा के लिए भी प्रशासन की अनुमति जरूरी है। मतदान केंद्रों पर किसी भी तरह की अराजकता भारी पड़ सकती है। आम आदमी के लिए पहले से जो सरकारी योजना चल रही है वो चलती रहेगी। राजनीतिक पार्टियों के लिए चुनाव आयोग किसी दिशा निर्देश जारी करती है जिसे मानना जरूरी होता है। आचार संहिता चुनावी प्रक्रिया का एक अभिन्न हिस्सा है। इस दौरान चुनाव आयोग काफी ताकतवर हो जाती है। राज्य या केंद्र का कोई भी मंत्री किसी भी अधिकारी को कोई आदेश नहीं दे सकता। आचार संहिता के उल्लंघन पर काफी सख्त नियम है। पार्टी की सदस्यता तक जा सकती है। बस ये समझ लीजिए कि अगली सरकार बनने तक चुनाव आयोग ही सब कुछ है। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें tv9 Bharatvarsh.